हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे तुअर की दाल और उस पर तड़का कैसे लगाना है वो सब आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तुअर की दाल बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है कुकर और अभी इस पे हम डाल देंगे एक कटोरी तुअर की दाल और इसे हम तीन चार पानी में अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे। इसे हमने तीन चार पानी में अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है। तो अभी इसमें हम डाल देंगे चार गिलास पानी। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। और अभी इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। और अभी हम ढक्कन लगा देंगे और तीन विसल आने तक इसे हम अच्छे तरीके से पका लेंगे। तीन विसल आ चुके हैं और दाल भी अच्छी तरीके से पक चुकी है। तो अभी हम तड़का लगा लेंगे। तड़का लगाने के लिए कढ़ाई हमने गैस पर रख दिया है और अभी इसमें हम डाल देंगे चार चम्मच देसी घी। आप तड़का कभी भी देसी घी में ही लगाइए, दाल खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। घी जो है वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है। तो इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच राई। राई भी अच्छी तरीके से चटक चुका है। तो इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा। जीरा जो है वो अच्छे तरीके से चटक चुका है और इसका जो कलर है वो भी हल्का सा चेंज हो चुका है। तो इसमें हम डाल देंगे बारीक कट किया हुआ लहसुन, बारीक कट किया हुआ हरी मिर्च और करी पत्ता। इसे हम एक सेकंड के लिए सौते कर लेंगे। और अभी इसमें हम डाल देंगे बारीक कट किया हुआ प्याज। इसे भी हम हल्का सा भून लेंगे ताकि इसका जो कलर है वो हल्का सा ही चेंज हो। इसे हमें गोल्डन ब्राउन बिल्कुल भी नहीं करना है। प्याज का जो कलर है वो हल्का सा चेंज हो चुका है। तो इसमें हम डाल देंगे बारीक कट किया हुआ टमाटर और इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। नमक नमक हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि टमाटर जो है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। और इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे हम दो तीन मिनट के लिए स्लो मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। दो तीन मिनट हो चुके हैं और टमाटर जो है वो भी हल्का सा सॉफ्ट हो चुका है। तो इसमें हम डाल देंगे दाल जो हमने पका कर रखा है और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और गैस का फ्लेम हमें ऑफ करना है और अभी इसे हम एक प्लेट में सर्व करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि तुअर की दाल जो है वो बनकर तैयार है और तड़का भी हमने लगा लिया है। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए।